अब ये जो घोटाला हुआ है, इतने बड़ा स्कैम एग्जामिनेशन सिस्टम में चल रहा है, तो मैं समझती हूँ this is a total failure of the administrative system of the government. Bharatiya Janata Party और जजपा की सरकार पूरी तरह से इसमें फेल हुई है। ये देखें कि प्रदेश की ये first time in the history of Haryana और first time in the history of a country हुआ है कि एक HPSC के दफ्तर में जो है इस तरह का इतना बड़ा करोड़ों रुपए के साथ किसी अधिकारी का गिरफ्तार होना, ये बहुत बड़ा एक चिंता का विषय है।
आपके विधायक दल के नेता चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा इन दोनों कार्यक्रम चला रहे हैं, विपक्ष आपके समक्ष, इसका, इस कार्यक्रम का किसको फायदा मिलने वाला है?
जी। देखिए, विपक्ष आपके समक्ष एक कार्यक्रम जो ऐसा है जो कि हमारे लीडर ऑफ अपोजिशन, सभी विधायकगण और सभी मौजिज जो हमारे कांग्रेस के साथी हैं, हम लोग इसको चला रहे हैं। आपने देखा होगा पिछले दिनों हालात ऐसे प्रदेश में बने कि कार्यक्रम होते हैं हमेशा सरकार आपके द्वार, सरकार आपके द्वार जा नहीं पाई, लोगों की समस्याएं सुन नहीं पाई, जिन्होंने अपनी समस्याओं को उठाने का प्रयास किया, मांग मानवाने का प्रयास किया, उनके ऊपर लाठीचार्ज किया गया, आंसू गैस के गोले छोड़े गए, देशद्रोह तक के मुकदमे बनाए गए, चाहे वो किसान आंदोलन की बात हो, आंगनवाड़ी वर्कर्स की बात हो, टीचर्स की बात हो या दूसरे वोकेशनल टीचर्स की बात हो, स्टूडेंट्स की, या हर तरह के मामलों पर आपने देखा होगा। तो इसीलिए विपक्ष ने ये सोचा है, कांग्रेस पार्टी ने, कि हम लोग हर जिले में 22 के 22 जिलों में इसके कार्यक्रम करेंगे। सबसे पहली शुरुआत हमने इसकी करनाल, जो कि माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी का विधानसभा क्षेत्र है, वहां से की, फिर इसकी जींद में की।
HPSC स्कैम और महंगाई को लेकर के कांग्रेस निरंतर सरकार पर हमलावर है। आज इन्हीं मुद्दों पर विस्तार से बातचीत करने के लिए हमारे बीच है प्रदेश की पूर्व शिक्षा मंत्री गीता भुक्कल। उन्हीं से जानेंगे इस, इन सभी मुद्दों पर। मैडम, हरियाणा तक में आपका स्वागत है।
बहुत धन्यवाद।
सबसे पहले मेरा आपसे सवाल है कि इन दिनों HPSC स्कैम और महंगाई को लेकर के कांग्रेस निरंतर प्रदर्शन कर रही है, तो आपका इस बारे में क्या कहना है?
देखिए, हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन एक संवैधानिक संस्था है। उसमें ये सरकार कह रही थी कि पर्ची खर्ची हम नहीं लेते, पर्ची खर्ची और अटैची के साथ वहाँ पर ऑफिसर्स का पाया जाना एक बहुत बड़ा चिंता का विषय है। हरियाणा की बहुत ज़्यादा इसमें बदनामी हुई है, इसलिए हम लोग ये चाहते हैं इसकी निष्पक्ष जांच हो, सीबीआई से जांच हो, हाईकोर्ट के सिटिंग जज से इसकी जांच हो। साथ ही साथ में माननीय मुख्यमंत्री जी बजाय बचाने के उन पर कार्रवाई करने का काम करें, क्योंकि हमारे हरियाणा के बच्चों का उज्जवल भविष्य की बात है। जो एग्जाम्स हुए हैं उनका भविष्य नहीं पता कि एचएस का प्रीलिम्स जो है वो कैंसिल होगा या डेंटल का कैंसिल होगा कि नहीं होगा कि वही होगा। तो इससे मैं समझती हूँ निष्पक्ष जांच की हम लोग मांग जो है विधानसभा के अंदर हमने आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के नेतृत्व में आपने देखा होगा, हमने बहुत ही मजबूती के साथ जो है इस बात को उठाया और सड़कों पर भी हम इसका प्रदर्शन कर रहे हैं, युवा प्रदर्शन कर रहे हैं, सरकार से निष्पक्ष मांग की जांच की मांग करते हैं।
मैम, विधानसभा में सीएम साहब ने स्वयं भूपेंद्र हुड्डा जी को कहा कि आप इस मामले में कोई चैट हो तो आप दीजिए, लेकिन हुड्डा साहब ने उसको, उसको देने से इनकार कर दिया।
माननीय मुख्यमंत्री जी सदन के नेता हैं। सदन में जब विपक्ष के नेता ने वो चैट पढ़ दी, अखबारों में वो छप गई, वो प्रोसीडिंग्स का पार्ट हो गया, तो ये क्या मजाक है? क्या उनको पार्लियामेंट्री प्रैक्टिसेस का पता नहीं है कि जो चैट पढ़ दी गई, जो सार्वजनिक हो गई, तो आप निकलवा लें, उसके बाद उसमें क्या बचता है?
आप कहते हो कि किसी बड़ी एजेंसी से जांच कराई जाए, लेकिन ओम प्रकाश धनखड़ भाजपा के जो अध्यक्ष है वो कहते हैं कि जब जांच बिल्कुल ठीक ढंग से चल रही तो किसी और एजेंसी से जांच कराने की कोई जरूरत नहीं है।
जी देखिए, वो तो केवल और केवल बड़ी मछलियों को बचाने का प्रयास कर रहे हैं। एक अदना से एचसीएस ऑफिसर को सस्पेंड और टर्मिनेट करके वो क्या दिखाना चाहते हैं? निष्पक्ष जांच की मांग हमने तब भी की थी जिस समय आ, पुलिस कांस्टेबल का पर्चा जो है पूरी तरह से वो लीक हो गया था, पेपर पूरा लीक हुआ, पेपर कैंसिल हुआ, हमारी बदनामी हुई। हमने उस समय भी निष्पक्ष जांच की बात कही थी, लेकिन इस सरकार ने आज तक भी आप बता दें जो भी घोटाले हुए हैं, चाहे पोस्ट मैट्रिक घोटाला है, शराब घोटाला है या धान घोटाला है, या अब ये जो घोटाला हुआ है, इतने बड़ा स्कैम एग्जामिनेशन सिस्टम में चल रहा है, तो मैं समझती हूँ this is a total failure of the administrative system of the government. Bharatiya Janata Party और जजपा की सरकार पूरी तरह से इसमें फेल हुई है। माननीय अध्यक्ष जी को उनको बचाने की बजाय सरकार से यही अनुरोध करना चाहिए कि आप निष्पक्ष जांच कर दें। अगर हम पहले भी जितनी जांच हुई है, आज तक भी विधानसभा के पटल पर उनकी इंक्वायरी रिपोर्ट सबमिट नहीं हुई है, तो आपके दफ्तर के अंदर क्या इतनी हिम्मत हो जाए? पहले भी हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के चेयरमैन और उनके स्टाफ के ऊपर आपको पता है एफआईआर दर्ज हुई थी, कार्रवाई भी हुई थी और उसके बाद उनको दोबारा से रीइंस्टेट कर दिया गया था। आज भी हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन जो कि संवैधानिक एक दर्जा लिए हुए है और आर्टिकल संविधान के आर्टिकल 315 के तहत इसको हम कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, तो इसमें सरकार का तो कोई इंटरफेरेंस है ही नहीं है, वो ऑटोनोमस बॉडी है। तो माननीय मुख्यमंत्री जी या सरकार उनको बचाने की बजाय या अध्यक्ष जी बचाने की बजाय उल्टा ये देखें कि प्रदेश की ये first time in the history of Haryana और first time in the history of a country हुआ है कि एक एचपीएससी के दफ्तर में जो है इस तरह का इतना बड़ा करोड़ों रुपए के साथ किसी अधिकारी का गिरफ्तार होना, ये बहुत बड़ा एक चिंता का विषय है।
आपके विधायक दल के नेता चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा इन दोनों कार्यक्रम चला रहे हैं विपक्ष आपके समक्ष, इसका, इस कार्यक्रम का किसको फायदा मिलने वाला है?
जी। देखिए, विपक्ष आपके समक्ष एक कार्यक्रम जो ऐसा है जो कि हमारे लीडर ऑफ अपोजिशन सभी विधायकगण और सभी मौजिज जो हमारे कांग्रेस के साथी हैं, हम लोग इसको चला रहे हैं। आपने देखा होगा पिछले दिनों हालात ऐसे प्रदेश में बने कि कार्यक्रम होते हैं हमेशा सरकार आपके द्वार, सरकार आपके द्वार जा नहीं पाई, लोगों की समस्याएं सुन नहीं पाई, जिन्होंने अपनी समस्याओं को उठाने का प्रयास किया, मांग मानवाने का प्रयास किया, उनके ऊपर लाठीचार्ज किया गया, आंसू गैस के गोले छोड़े गए, देशद्रोह तक के मुकदमे बनाए गए, चाहे वो किसान आंदोलन की बात हो, आंगनवाड़ी वर्कर्स की बात हो, टीचर्स की बात हो या दूसरे वोकेशनल टीचर्स की बात हो, स्टूडेंट्स की, या हर तरह के मामलों पर आपने देखा होगा। तो इसीलिए विपक्ष ने ये सोचा है, कांग्रेस पार्टी ने, कि हम लोग हर जिले में 22 के 22 जिलों में इसके कार्यक्रम करेंगे। सबसे पहली शुरुआत हमने इसकी करनाल, जो कि माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी का विधानसभा क्षेत्र है, वहां से की, फिर इसकी जींद में की। तीसरा हमारा ये कार्यक्रम नूह मेवात में हुआ और हमने आम जनमानस की समस्याएं जो हैं, खास तौर से आपने देखा होगा कि हमारा जो स्कॉलरशिप मिल नहीं रही है, बेरोजगारी भत्ता मिल नहीं रहा है, रोज़गार जिन लोगों ने अप्लाई किया था बार बार पेपर जो है वो कैंसिल हो रहे हैं, किसान अपनी मांगों को लेकर धरने पर बैठे हुए थे, किसान जो है यूरिया और खाद को लेने के लिए पुलिस थानों में लाइनों में लगे रहे, लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बद से बदतर हो गई। अगर मैं झज्जर की बात करूँ, इतने सारे मर्डर, डकैती, लूटपाट के ऐसी घटनाएं हुए हैं, तो मैं समझती हूँ कानून की पूरी तरह से धज्जियाँ उड़ी हुई हैं। प्रदेश में आज महिलाएं अपने आप को अनसेफ महसूस करती हैं, ऐसी कमीशन का गठन आज तक नहीं हुआ है। व्यापारी अपने आप को अनसेफ महसूस करता है। तो ये तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिसमें कि हम जो है विपक्ष के नाते जनता के सामने जा रहे हैं और जनता अपनी समस्याओं को बताने का काम करती है और हम अपनी जिम्मेवारी के तहत विधानसभा के अंदर बहुत ही मजबूती के साथ उन मांगों को उठाने का प्रयास करते हैं ताकि सरकार, जो कि इस समय भारतीय जनता पार्टी और जेजेपी की सरकार ने जो वायदे किए थे और जो मैनिफेस्टो के वायदे पूरे नहीं कर रही है, उनको सरकार पर दबाव बनाकर उनको पूरा करवाने का काम करें।
आपने इस कार्यक्रम को कांग्रेस का कार्यक्रम बताया, विपक्ष आपके समक्ष कार्यक्रम को, लेकिन आपकी पार्टी अध्यक्ष ये कहते कि मुझे इस बात इसकी कोई जानकारी नहीं है कार्यक्रम की, ना मुझे इसमें बुलाया जाता।
जी। देखिए, विपक्ष आपके समक्ष कार्यक्रम, जैसा कि मैंने बताया, एक विधानसभा में सत्ता पक्ष होता है और एक विपक्ष होता है। विपक्ष में हाँ, जो कांग्रेस है वो मुख्य विपक्षी दल है, अब केवल मात्र एक और विधायक चुनकर आए हैं। तो ये विपक्ष ने विधानसभा के अंदर जो लंबित मुद्दे हैं या प्रदेश के जो मुद्दे हैं उनको उठाया जाता है। आदरणीय कुमारी शैलजा जी हमारी पार्टी की अध्यक्ष हैं, जो पार्टी के कांग्रेस पार्टी के कार्यक्रम जो चल रहे हैं हम लोग उसमें भी भाग लेते हैं, और जो विपक्ष के कार्यक्रम हैं जो कि लीडर ऑफ अपोजिशन और विपक्ष के नेता द्वारा और विधायकों और सभी मौजूद जिन्होंने चुनाव लड़े हैं या जो भी कांग्रेस पार्टी के हैं, क्योंकि कांग्रेस के ही विपक्ष पार्टी के वो नेता हैं, दो बार के वो चीफ मिनिस्टर हैं और हम लोग जो हैं कांग्रेस पार्टी के ही विधायक हैं, जो कि ये कार्यक्रम बहुत ही अच्छे ढंग से चला रहे हैं और मैं समझती हूँ इसकी बहुत ज़्यादा सराहना भी हो रही है। जहां हम लोग इसको 22 जिलों में पहले लेकर जाएंगे, उसके बाद 90 के 90 विधानसभा क्षेत्रों में वहां की लोकल समस्याओं को जानने के साथ साथ इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाने का काम करेंगे।
इस कार्यक्रम के तहत नूंह में चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा का शायराना अंदाज देखने को मिला। इसमें उन्होंने कहा कि मेरा पानी उतरता देख किनारे पे घर मत बना लेना, मैं समुद्र लौट कर फिर आऊँगा।
घर मत बनाना। जी
तो ये बात किसके लिए कही उन्होंने?
देखिए, लोगों को ये थोड़ी सी गलतफहमी हो रही है और साथ साथ में खुशफहमी भी इस बात को हो रही है। दस साल तक जो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी का राज रहा उसमें हर वर्ग खुश था। हरियाणा पहले नंबर के पायदान पर बहुत सारी चीज़ों में रहा, चाहे खेलों की बात हो, चाहे स्वास्थ्य की बात हो, चाहे शिक्षा की बात हो, टोटल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो, यूनिवर्सिटीज़ बनाए जाने की बात हो, रोड्स की बात हो, स्कूल्स की बात हो, हर लिहाज से हरियाणा जो है बहुत अग्रणीय रहा है। और खासतौर से किसानों के साथ जो इस समय अन्याय हुआ, कभी किसानों ने इस तरह से धरना प्रदर्शन नहीं किए। तो माननीय पूर्व मुख्यमंत्री चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी का ये अंदाज था कि जो नूह मेवात में खास तौर से और पूरे प्रदेश में हमारे समय में योजनाएं परियोजनाएं शुरू की गई थी, जैसे सबकी ये बड़ी मांग थी कि रेल की सीटी बजनी चाहिए, वहाँ पर जो है अलग से नूह मेवात का जो सेपरेट कैडर था, क्योंकि वो एस्पिरेंट डिस्ट्रिक्ट भी है, माइनॉरिटी डिस्ट्रिक्ट भी है, उसके बावजूद ये सरकार वहाँ पर जो है अन्याय कर रही है, वहाँ पर कोई कार्य नहीं कर रही है। तो उन्होंने इसलिए ये कहा कि आप ऐसा ना सोचें कि कांग्रेस पार्टी का और चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी का, ठीक है, एक बार समुद्र जब नीचे उतरता है तो पूरी ताकत के साथ ऊपर चढ़कर आता है। इस समय हम लोग जो है जनता के बीच में उनके मन को टटोलने का प्रयास कर रहे हैं, उनकी समस्याएं जानने का प्रयास कर रहे हैं और पूरी ताकत के साथ चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के नेतृत्व में कांग्रेस बहुत अच्छे ढंग से वापसी करेगी और आने वाले में सरकार बनाकर हरियाणा को आगे ले जाने का काम करेगी।
आपने किसानों की बात की, किसान आंदोलन के दौरान विपक्ष के सभी पार्टियों ने आंदोलन को पूरा समर्थन दिया और देखने में आया था कि उस समय कि सब लोग एकजुट होकर के किसानों की हक की लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन उसके बाद जैसे ही किसान आंदोलन खत्म हुआ तो उसके बाद जो किसान नेताओं की अगुवाई कर रहे थे वही लोग राजनीतिक पार्टियां बना करके चुनाव में कूदते हुए नजर आ रहे हैं। इस बारे में आपका क्या कहना?
देखिए, जो किसान आंदोलन हमारा शुरू हुआ, दिल्ली के चारों तरफ जो है आ, किसानों ने धरना प्रदर्शन शुरू किए और सरकार के द्वारा बैरिकेड्स लगा दिए गए, कीलें ठोक दी गई, तारें कर दिए गए। जिस समय ये कानून आए थे लोकसभा में और राज्यसभा में, उस समय भी बिना चर्चा के इन कानूनों को पास करवा दिया गया था। और मैं समझती हूँ ये राजनीतिक कारण से ये कानून जो है वापस लिए गए हैं। सबसे बड़ा कारण क्योंकि जो बाई इलेक्शंस हुए, चाहे उसमें हिमाचल का इलेक्शन था, चाहे राजस्थान का इलेक्शन था, हिमाचल में तो चारों की चारों सीटें क्लीन स्वीप हुई और भारतीय जनता पार्टी की जो है जमानत तक जब्त हुई है। यूपी में नेताओं के बहुत ही फीके कार्यक्रम हो रहे थे, विरोध का उनको सामना करना पड़ रहा था, चाहे वो देश के प्रधानमंत्री हों, होम मिनिस्टर हों या उनके यूपी के चीफ मिनिस्टर हों। उत्तराखंड और पंजाब में चुनाव होने हैं। तो मैं समझती हूँ कि जो किसान आंदोलन कर रहे थे, सबसे पहले तो ये उनकी बहुत बड़ी जीत है कि देश के प्रधानमंत्री ने सामने आकर उनसे क्षमा याचना करते हुए तीन काले कृषि कानून वापस लेने का काम किया है। साथ ही साथ में इन संगठनों की बहुत बड़ी एक जीत है, लेकिन फिर से वही बड़ी गलती जो है भारतीय जनता पार्टी की केंद्र की सरकार ने की है, बिना चर्चा के दोबारा से इन कानूनों को रिपील कर लिया गया, कोई चर्चा नहीं की गई, वो केवल राजनीति की वजह से की गई। तो इसलिए समझते हैं कि जो किसान संगठन हमारे हैं, देखिए लोकतंत्र में अपना राजनीतिक दल बनाना, सामाजिक दल बनाना, प्रेशर ग्रुप बनाना, ये सबकी एक छूट है, वो अपने हिसाब से ऐसे कार्य कर सकते हैं। तो जो राजनीतिक संगठन जैसे कांग्रेस पार्टी ने उनको पूरी तरह से, हमने कहा था हमारी कांग्रेस पार्टी का, चाहे वो हमारा केंद्र, हमारा शीर्ष नेतृत्व था या प्रदेश का नेतृत्व था, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा, भाई दीपेंद्र हुड्डा, सभी ने हमने किसानों की मांगों का भी समर्थन किया, उनके धरनों प्रदर्शन का भी समर्थन किया और साथ ही साथ में जो उनके ऊपर मुकदमे बनाए गए, विशेष तौर से देशद्रोह के मुकदमे बनाए गए, उनको वापस लेने का भी हमने समर्थन किया। और अगर आज राजनीतिक भावना से किसान संगठन कोई अपनी भागीदारी चाहते हैं ताकि उनकी मांगों को विधानसभा के अंदर या लोकसभा के या राज्यसभा के अंदर कोई चर्चा वो करवाना चाहते हैं और उनकी ये मंशा है, तो मैं समझती हूँ इसमें कुछ गलत नहीं है।
मैम, उन्होंने आंदोलन के दौरान स्पष्ट रूप से कहा था कि हमारा ये आंदोलन गैर राजनीतिक है, उसके बावजूद राजनीति में प्रवेश क्या किसी तरह से यह गलत नहीं माना जाता?
देखिए, मैं समझती हूँ ये उनकी अपनी सोच पर निर्भर करता है कि उनको लगता है कि किसान, मजदूर, गम, गरीब और कमेरे वर्ग की आवाज़ को किस प्रकार से उठाया जाए, किस प्रकार से उनकी मांगों को मनवाया जाए, किस प्रकार से राजनीतिक दलों पर दबाव बनाया जाए। एक साल का समय लगा उनको अपनी बातें मनवाने के लिए और करीबन 700 के करीब किसान हमारे जो हैं शहीद हुए, उनके परिवार उजड़ गए, उसके बावजूद जाके ये सुध हुई। तो हमारा जो एक संवैधानिक ढांचा है, जो हमारा लोकतंत्र की एक खूबसूरती है, उसमें हर व्यक्ति को, हर संगठन को या किसी को भी अपने फैसले और निर्णय लेने का अधिकार है, जो उनके वो बिल्कुल स्वतंत्र हैं, वो जैसा भी फैसला लेना चाहें, अगर वो किसी राजनीतिक दल के साथ समझौता करना चाहें या इंडिपेंडेंट करना चाहें, मैं समझती हूँ ये उनका अपना इंडिपेंडेंट फैसला है।
केंद्र सरकार द्वारा लड़की की शादी की उम्र 21 साल किए जाने का प्रस्ताव है। हरियाणा में कुछ खाप पंचायतों ने और ग्रामीण अंचल के लोगों ने इस बारे में कुछ नाराजगी भी जताई है, इस बारे में आपका क्या कहना?
देखिए, केंद्र सरकार ने जो एक प्रस्ताव किया है 21 साल के वर्ष की, आ, मैं समझती हूँ कोई भी कानून बनाने से पहले कोई भी इस तरह की जो आप विषय लेके आते हैं उसमें चर्चा होनी चाहिए। जो स्टेक होल्डर्स हैं, जिनको ये प्रभावित करने वाला है, उनसे खास तौर से हमारे जो सामाजिक संगठन है, हमारी खाप पंचायतें हैं या दूसरे और सोशल ऑर्गेनाइजेशंस जो कार्य कर रहे हैं, या फिर वो गरीब माता पिता जो हो सकता है कि अपनी बच्ची को आगे नहीं पढ़ा लिखा सकते हैं, आ, मैं समझती हूँ ये एक चर्चा का विषय है। और वोटिंग का राइट हमें 18 साल की उम्र में दिया गया है कि हम अपने देश के प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और सभी को जो है अपने वोट का इस्तेमाल करते हुए 18 साल की उम्र में हम उनका चुनाव कर सकते हैं। तो इसी तरह से ही ये निर्णय आ, सभी आ, जो चाहे वो पेरेंट्स हैं, चाहे वो संगठन हैं और ह्यूमन राइट्स वाले हैं, वुमेन कमीशन हैं, सभी से इस विषय पे चर्चा होनी चाहिए। इस तरह का कोई कानून जो है वो थोपा नहीं जाना चाहिए, क्योंकि आज safety and security of girls and women एक बहुत बड़ा एक चिंता का विषय है। ये भी बहुत बड़ा एक कारण हो सकता है, तो ऐसी आ, करने से पहले बातचीत ज़रूर करनी चाहिए।
हरियाणा में खट्टर सरकार शराब बेचने और खरीदने की उम्र 25 साल से 21 साल करने जा रही है, इस बारे में आपका क्या कहना?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को जो है अपना समर्थन दिया है जजपा ने। जजपा के मैनिफेस्टो में शामिल था कि हम शराबबंदी करेंगे, हम ठेकों को गांव से दूर ले जाएंगे, उनको बंद कर देंगे। आज ये विभाग उप मुख्यमंत्री जी के पास है और उन्हीं के द्वारा ये बिल जो है पेश किया गया, जिसका हमने मजबूती के साथ विरोध करने का काम किया है। क्योंकि इस समय जहां पंजाब पहले नशे की चपेट में, ड्रग्स की चपेट में था, आज हरियाणा के युवा भी इससे अछूते नहीं रहे हैं। कोरोना के दौरान बहुत सारी फैक्ट्री इंडस्ट्रीज जो हैं वो बंद हो गई, शिक्षण संस्थान बंद हो गए, युवा हमारे बेरोजगार हो गए, उनके पेरेंट्स बेरोजगार हो गए, उनके पास काम धंधे नहीं थे।
तो उन्होंने कहीं ना कहीं जो ड्रग्स के बढ़ते हुए आंकड़े बताते हैं कि युवाओं ने ड्रग्स का रास्ता चुना। सरकार ने इसके ऊपर इतनी बड़ी मोहर लगाकर इसको लीगलाइज करने का जो काम किया, हम एक तो इसकी कड़े शब्दों में निंदा करते हैं। 25 से 21 वर्ष आप कर रहे हैं कि शराब वो पी भी सकते हैं, सर्व भी कर सकते हैं, तो इसमें युवाओं को रोजगार के साधन देने चाहिए, युवाओं के लिए नए रोजगार उपलब्ध कराए जाने चाहिए, उनको बेरोजगारी भत्ता दिया जाना चाहिए, जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज स्टार्ट करने चाहिए, ना कि हमारा प्रदेश जो आज नशे की चपेट में आ गया है, जो जो कि बहुत बड़ा एक चिंता का विषय है, जिसकी चिंता हमने विधानसभा में भी करी है। सरकार को इसकी चिंता करनी चाहिए और bjp और जजपा की सरकार को हमने ये कहा था कि आप इस बिल को वापस ले लें, नहीं लिया तो इसका जगह जगह विरोध देखने में और बहुत सारे सामाजिक संगठन और राजनीतिक दल भी इसका पूरी तरह से विरोध कर रहे हैं। सरकार को इसको वापस लेना चाहिए।
खुले में नमाज पढ़ने को लेकर के पिछले कई दिनों से विवाद देखने को आ रहा है, इस बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए, हमारा जो प्रदेश है धर्मनिरपेक्ष प्रदेश है, देश हमारा धर्मनिरपेक्ष देश है। संविधान में धर्मनिरपेक्ष की अच्छे ढंग से परिभाषा दी गई है, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, क्रिश्चियन हो, सिख हो, ईसाई हो, सभी को अपने धर्म के अनुरूप उसको मानने का पूरा अधिकार है। आ, नमाज पढ़े जाना हमारे मुस्लिम समाज के भाइयों के लिए एक आ, उनका धार्मिक कार्यक्रम है ये। और माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो ये स्टेटमेंट दी कि खुले में नमाज हम इस तरह से अदा नहीं करने दी जाएगी, तो मैं मुख्यमंत्री जी से कहूँगी कि उनके लिए आप जगह जो है सब जगह निर्धारित कर दें। जब हमारे जागरण जगराते बाहर होते हैं या और, और धार्मिक कार्यक्रम होते हैं, पिछले दिनों रोहतक में हिंदू संगठनों के द्वारा मिशनरीज को पीटे जाना, ये बहुत ही गलत है। इस तरह की परंपरा को हम लोग अगर बढ़ावा देंगे तो मैं समझती हूँ गलत है। और अगर नमाज अदा मुस्लिम्स के द्वारा की जाती है, इसकी हमने गूंज जो है, इस विरोध की गूंज हमने जहाँ विधानसभा में आ, हमारे तीनों विधायक थे उन्होंने इसको उठाया। नूह मेवात में हमारा विपक्ष आपके समक्ष जब कार्यक्रम था उसमें भी लोगों ने ये कहा कि मुख्यमंत्री जी हिंदू होने के नाते मुस्लिम्स के खिलाफ इस तरह की स्टेटमेंट देते हैं, ये मैं समझती हूँ कतई भी सही नहीं है।
भाजपा अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ कहते हैं जब आम आदमी अपने घर में या कोई सार्वजनिक स्थान पर जो कोई कार्यक्रम करता है इस प्रकार का, तो उस वो परमिशन लेता है, लेकिन क्या उनको इस बात की परमिशन नहीं लेनी चाहिए खुले में नमाज अदा करने को लेकर?
देखिए, परमिशन उनको ज़रूर लेनी चाहिए और सरकार को भी जगह जो है उनके लिए ज़रूर निर्धारित की जानी चाहिए। तो क्या जो मैं हिंदुओं के खिलाफ नहीं बोल रही हूँ, लेकिन कई हिंदू संगठन या हिंदू कार्यक्रम या हमारे मस्जिदों में, हमारे जो मंदिरों में कार्यक्रम चलते हैं, परमिशन लिया जाना अति उचित है, लेकिन इस तरह की स्टेटमेंट जो माननीय मुख्यमंत्री जी दे रहे हैं, हम उनसे कतई भी उम्मीद नहीं करते।
ये थी पूर्व शिक्षा मंत्री गीता भुक्कल। आज तमाम बातों को लेकर के अपनी बेबाक राय भुक्कल जी ने व्यक्त की। हरियाणा तक के लिए प्रथम शर्मा, झज्जर।